स्वागत है स्टूडेंट। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि a body is falling under gravity. एक बॉडी है जो gravity के इन्फ्लुएंस में नीचे गिर रहा है। When it loses a gravitational potential energy by U, जब इसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी लॉस हो गया, कितना लॉस हो गया, you loss हो गया, उस टाइम पे इसका स्पीड v है, तो आप बताइए कि जो बॉडी है उसका मास कितना होगा। ठीक है, तो देखो सबसे पहले इसको ऐसे समझते हैं कि ये ग्राउंड है और इस ग्राउंड से एच ऊपर एक बॉडी है। तो अगर इस ग्राउंड से एच ऊपर एक बॉडी है जिसका मास m है और ये रेस्ट पे है, तो अभी इसके पास जो भी एनर्जी होगा, कौन सा एनर्जी होगा, पोटेंशियल एनर्जी। अभी इसके पास केवल और केवल पोटेंशियल एनर्जी होगा और उसका वैल्यू हो जाएगा एम जी एच। ठीक है, तो अब ये जो बॉडी है इसको अगर यहाँ से रिलीज कर देते हैं तो ये धीरे धीरे नीचे जाना चालू कर देगा और ये जितना नीचे जाएगा इसका पोटेंशियल एनर्जी उतना डिक्रीज होगा। तो सपोज करो कि ये x नीचे चला गया, तो अभी कितना हाइट पे है, तो अभी ये कितने हाइट पे है, तो h माइनस एक्स। क्लियर है? तो अभी ये कितना एनर्जी लॉस किया, तो लॉस जो किया पोटेंशियल एनर्जी वो तो इसका एम जी एक्स होगा, समझ गए? तो ये जो लॉस है यहाँ पर एम जी एक्स, ये यहाँ पर यू दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन में कह रहा है कि जब ये कुछ हाइट नीचे आ गया, बॉडी जो है फ्री फॉल कर रहा है gravity के कारण, तो जब ये कुछ नीचे आ गया तो इसका पोटेंशियल एनर्जी लॉस हो गया। कितना लॉस हो गया, यू लॉस हो गया। तो अब ये जो पोटेंशियल एनर्जी लॉस हुआ था ये किस एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा, तो जब ये बॉडी यहाँ पहुँच गया है उस टाइम पे इसका पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे घट के लॉस हो गया बिकॉज हाइट कम हो रहा था, बट वेलोसिटी तो नीचे जाने पे बढ़ रहा था ना। तो मान लो कि यहाँ पर वेलोसिटी कितना है v, क्वेश्चन में कहा है कि यहाँ पर स्पीड है v, तो इसका जो काइनेटिक एनर्जी है वो गेन हो गया। तो गेन कितना हो गया काइनेटिक एनर्जी का, तो काइनेटिक एनर्जी का गेन हो गया हाफ एम वी स्क्वायर। तो अगर हम यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी या कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की बात करेंगे तो जो भी लॉस होगा पोटेंशियल एनर्जी का वो इक्वल होगा किसके, गेन के। किसके गेन के, काइनेटिक एनर्जी के गेन के, समझ गए? तो लॉस मेरा है पोटेंशियल एनर्जी का यू और गेन है हाफ एम वी स्क्वायर। तो यहाँ से वी स्क्वायर इक्वल टू हम लिख सकते हैं टू यू बाई एम। अच्छा मास चाहिए था ना, तो एम इक्वल टू हम लिख सकते हैं two U by V square, two U by V square. इस हिसाब से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। Thank you.